Hello students, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Benzoin condensation reaction के बारे में। पहले हम लोग देखते हैं इसका डेफिनेशन क्या है। It is a coupling reaction between two aldehydes that allows the preparation of alpha hydroxy ketone in the presence of nucleophile such as cyanide anion और N heterocyclic carbene. Benzoin condensation reaction simply एक कपलिंग रिएक्शन है दो एल्डिहाइड ग्रुप के बीच में, दो एल्डिहाइड मॉलिक्यूल के बीच में, और इसमें जो प्रिपरेशन होता है वो होता है अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन। और ये जो रिएक्शन होता है कोई भी न्यूक्लियोफाइल के प्रेजेंस में, जैसे कि साइनाइड एनायन और या तो फिर एन हाइड्रोसाइक्लिक कार्बिन के प्रेजेंस में। ये एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे दो बेंजल्डिहाइड लिए, इनको कपलिंग रिएक्शन, इनका कपलिंग रिएक्शन कराते हैं साइनाइड एनायन के प्रेजेंस में, और यहाँ पे वाटर इथाइल अल्कोहल सोलवेंट, ठीक है। इसमें क्या होगा, सबसे पहले देखिए ये जो कार्बन के साथ लगा हाइड्रोजन है ये माइग्रेट करके ऑक्सीजन के पास जाएगा। ऑक्सीजन पहले डबल बॉन्ड था, ये टूटेगा और सिंगल बन बन जाएगा, और यहाँ जो हाइड्रोजन था कार्बन के पास ये हाइड्रोजन माइग्रेट करके चला गया यहाँ पे। इतना क्लियर है। और इस कार्बन के साथ आकर के ये सी एन माइनस आयन जुड़ जाएगा, ठीक है। ये साइनाइड आकर के जुड़ गया, साइनाइड एनायन। अब यहाँ पे ये कार्बन और इकोस ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड था, ये टूट गया और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया, ठीक है। और इन दोनों कार्बन के बीच में ऐसे बॉन्ड बन गया, ये ठीक है। यह हम लोग को मिल गया साइनोहाइड्रिन बेंजोइन। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, बस यही समझना है। ये साइनाइड बाहर चला जाएगा और यहाँ का जो हाइड्रोजन है ये माइग्रेट करके आएगा और इस ऑक्सीजन पे आकर के जुड़ जाएगा, और यहाँ से हम लोग को बन गया ये बेंजोइन। इतना क्लियर है। इसको हम लोग समझेंगे मैकेनिज्म से। तो अब हम लोग Benzoin condensation reaction का मैकेनिज्म देखते हैं। फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, बेंजल्डिहाइड है, इस पे आकर के साइनाइड एनायन अटैक करेगा। ये न्यूक्लियोफाइल है और वहीं पे अटैक करेगा जहाँ पे इसको इलेक्ट्रॉन का कमी होगा, जहाँ पे, या तो फिर बोले जहाँ पे पॉजिटिव चार्ज होगा उस पे जा कर के ये अटैक करेगा, वहाँ से ये जुड़ जाएगा। तो इस केस में हम लोग को पता कैसे चलेगा कि इलेक्ट्रॉन का कमी कहाँ है, ठीक है। इसको देखते हैं बेंजल्डिहाइड वाले ग्रुप को। यहाँ पे ऑक्सीजन और कार्बन डबल बॉन्ड में बॉन्डेड है, ठीक है। ऑक्सीजन क्या करेगा, अपना ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन है पाई बॉन्ड, ठीक है, कार्बन का भी इलेक्ट्रॉन और ऑक्सीजन का दोनों इलेक्ट्रॉन ये खींच लेगा और ऑक्सीजन पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, यानी दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा, ठीक है। अब ये साइनाइड आयन और ये कार्बन में अब देखते हैं कार्बन क्या है, कार्बन इलेक्ट्रॉन लूज किया, ऑक्सीजन ले लिया, कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। अब साइनाइड को मिल गया एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, या तो बोले जहाँ पे इलेक्ट्रॉन का कमी है, तो ये क्या करेगा, आकर के इस साइनाइड आयन और कार्बन में एक इलेक्ट्रॉन देगा और एक इलेक्ट्रॉन ये, और ये दोनों बीच में बॉन्ड बना लेंगे। इतना क्लियर है। अब यही इस नेक्स्ट स्टेप में हम लोग देखते हैं क्या होगा, ये हाइड्रोजन है ना, बस शिफ्ट करके ऑक्सीजन के पास चला जाएगा, ठीक है। यहाँ से H प्लस निकलेगा और H प्लस वहीं जाएगा जहाँ पे इसको इलेक्ट्रॉन मिलेगा, और वो है ऑक्सीजन के पास। ऑक्सीजन पे जा करके ये बॉन्ड बन गया और इलेक्ट्रॉन छोड़ करके गया ये, तो कार्बन पे आ गया नेगेटिव चार्ज, यानी दो इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का और एक हाइड्रोजन जो छोड़ करके गया, ठीक है। अब यही जो मॉलिक्यूल या कंपाउंड बोले जो हम लोग को मिला, ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है। किस तरह से हम लोग देखते हैं, यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रॉन है ये जाएगा उठ करके यहाँ पे, और कार्बन और कार्बन के बीच में बन जाएगा डबल बॉन्ड, और कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में जो ये तीसरा बॉन्ड था ये दोनों उठ करके नाइट्रोजन पे आएगा और इस, इस वाले नाइट्रोजन पे आ गया दो इलेक्ट्रॉन या नेगेटिव चार्ज, ठीक है। इस तरह से दोनों रेजोनेंस रेजोनेंस स्ट्रक्चर शो करेगा। अब हम लोग देखेंगे स्टेप टू में क्या होता है। स्टेप टू में यहाँ पे जो ये पार्ट है, यही पार्ट को हम लोग जो कार्बन में नेगेटिव चार्ज है कार्बन एनायन वाला, उसको यहाँ पे लिखे हैं, और एक बेंजल्डिहाइड, ठीक है। एक बेंजल्डिहाइड यहाँ यूज हो गया था, दो बेंजल्डिहाइड को कपलिंग करना है, एक बेंजल्डिहाइड का ये रूप मिला और दूसरा बेंजल्डिहाइड को इसी में जोड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जुड़ेगा कैसे उसको देखें, ये कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज दर्शा दिए, ठीक है। अब यहाँ पे कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में वही काम होगा कि ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ऑक्सीजन पे आ गया नेगेटिव चार्ज यानी दो इलेक्ट्रॉन। अब इस वजह से कार्बन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब यहाँ पे जो कार्बन पे जो दो इलेक्ट्रॉन था, ये कार्बन क्या करेगा, दोनों इलेक्ट्रॉन को ये शेयर करेगा, ठीक है, और दोनों शेयर इलेक्ट्रॉन शेयर करके ये दोनों कार्बन के बीच में बन जाएगा बॉन्ड। इतना क्लियर है। अब ये हम लोग को मिल गया साइनोहाइड्रिन बेंजोइन। अब इसी का बस रीअरेंजमेंट करना है और यहाँ से साइनाइड बाहर करना है। यहाँ पे स्टेप थ्री में हम लोग वही काम करेंगे, इसको यहाँ पे उतार दिए हैं सेम जैसा था वैसा ही। यहाँ से क्या होगा, ये जो ऑक्सीजन के पास जो हाइड्रोजन है ये शिफ्ट करके बस इस वाले ऑक्सीजन पे आकर के जुड़ जाएगा और इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, ठीक है। हाइड्रोजन उठ करके यहाँ आया, यहाँ का नेगेटिव चार्ज यहाँ गया, मतलब ऑक्सी हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन छोड़ करके यहाँ आया ना, तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ गया, यही है, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाएँ और यहाँ से हम लोग साइनाइड बाहर करेंगे, ठीक है। साइनाइड जैसे ही बाहर गया तो इस केस में क्या होगा, यहाँ पे कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, और इस पे ऑक्सीजन और कार्बन पे बन जाएगा यहाँ पे डबल बॉन्ड, ठीक है। हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं एक बार, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है और साइनाइड यहाँ से साइनाइड एन माइनस के रूप में बाहर गया, यानी इलेक्ट्रॉन ले करके बाहर गया, तो इस पे कार्बन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। अब ये ऑक्सीजन क्या करेगा, इसको यहाँ पे दो ये लोन पेयर था, यहाँ से ये इसको डोनेट करेगा और कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में बन जाएगा फिर से डबल बॉन्ड, और इस तरह से हम लोग को मिल गया बेंजोइन। यहाँ पे क्या है, अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोइन है, या इसी को बोलते हैं बेंजोइन। इतना क्लियर है। यही था हम लोग का Benzoin condensation reaction. उम्मीद है कि थोड़ा वीडियो हेल्पफुल हुआ होगा। मिलते हैं इसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.